दोस्तों इस वीडियो में हम पढ़ेंगे SHAHMIRI DYNASTY, one of the important dynasties ruled over Kashmir. देखो ये डायनेस्टी मैं आपको बता दूं, ये डायनेस्टी आप अपने आप में ये समझ लें कि ये मुगल डायनेस्टी है, ठीक है। इसमें दो इंपॉर्टेंट किंग्स ऐसे होंगे जिस एक किंग को तो बोला जाता है अकबर ऑफ कश्मीर, वो इतने ज़बरदस्त किंग हुए आप छोड़ ही दें इनके बाद, ठीक है जी। आज भी कश्मीर की इकॉनमी में जो इतना ज़्यादा आप देखेंगे पैसा बन रहा है, ठीक है जी, आर्ट एंड क्राफ्ट्स के थ्रू, उसका जो क्रेडिट है वो एक बंदे को जाता है, वो महान किंग को जाता है, द लेजेंडरी किंग आप देखेंगे ज़ैनुल आबिदीन। और उन्हीं का काउंटर पार्ट अगर आप देखेंगे, ठीक है, जैसे आप देखेंगे अकबर को बहुत ज़्यादा फेमस माना जाता है इंडियन हिस्ट्री के कॉन्टेक्स्ट में और औरंगज़ेब को उतना ही बुरा। इन द सेम वे देखेंगे दो ऐसे बंदे आपको देखने को मिलेंगे, एक तो अकबर होगा और दूसरा औरंगज़ेब होगा। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डायनेस्टीज़ है और यहाँ से आपको सवाल ज़्यादातर, अ, JKSSB पूछता है और पूछेगा। अच्छा, आगे चलने से पहले आपको, अ, एक पॉइंट ऐड करना है। देखो पिछली वीडियो में हमने कहा कि जो रिंचन था, रिंचन की शादी हुई थी कोटा रानी के साथ, रिंचन की शादी हो गई थी कोटा रानी के साथ। कोटा रानी, शायद मैंने आपको गलती से ये लिखवा दिया था कि कोटा रानी सिस्टर थी किसकी, रामचंद्र की। रामचंद्र कौन था, प्राइम मिनिस्टर ऑफ सुहादेव, ठीक है। चलो, तो वो नहीं था, तो ये उसकी आप देखेंगे डॉटर थी, याद रखना क्या थी, डॉटर थी। वो गलती थी, माई बैड, उसके लिए मेरे को माफ़ करें आप। चलो जी आगे देखो, मैं आपसे थोड़ी सी और माफ़ी माँगता हूँ। देखो मेरे पास इतना टाइम नहीं होता, आप लोग मुझे बोलते हैं सर थोड़ा जल्दी वीडियो अपलोड करें, अगर को पूरा दिन मैं बिजी होता हूँ अपने काम में, मेरे पास टाइम नहीं लगता, रात को मेरे को टाइम लगता है, तो मैं आपके लिए पूरी कोशिश करता हूँ बेस्ट ऑफ द बेस्ट चीज़ें आपको मैं दूँ और आपकी एग्ज़ाम में हेल्प हो सके, ठीक है जी। चलो जी आगे चलते हैं। नाउ हमने पढ़नी है SHAHMIRI DYNASTY, राउंड SHAHMIRI DYNASTY। आप देखिए 1339 से लेके 1561 तक SHAHMIRI DYNASTY एस्टैब्लिश होगी। फाउंडर कौन है, शाहमीर, शमसुद्दीन शाहमीर। फाउंडर कौन है, शमसुद्दीन शाहमीर। शाहमीर अगर आपको याद होगा, ये सुहादेव के टाइम पे, सुहादेव के टाइम पे, ठीक है, सुहादेव के टाइम पे स्वात रीजन से आया था। स्वात आपका आज का पाकिस्तान है, ठीक है जी। स्वात रीजन से आया था और कश्मीर पे अपना होल्ड जमा लेता है रिंचन के बाद। जब रिंचन की डेथ हो जाती है, Rinchan was the first Muslim king, but Shah Mir was the first dynasty. देखो दो सवाल पूछेगा, अगर तो पूछेगा पहला किंग कौन है तो रिंचन, डायनेस्टी कौन है तो आप बोलेंगे शाहमीर डायनेस्टी। चलो जी, crowned under the title of Shamsuddin Shah Mir, ठीक है जी। चलो जी, जब ये तख्त पे बैठता है आप देखेंगे जितने भी खाम खा के आर्बिट्रेरी टैक्सेस है ना उनको रिमूव करता है, और जितने भी क्रूअल मेथड्स चल रहे थे इससे पहले आप देखेंगे लास्ट के जो आप देखेंगे, आ, जब हिंदू रूल डिक्लाइन पे था तो पैसे की कमी थी, इकोनॉमी अच्छी से चल नहीं रही थी, तो मतलब मन तरीके से ज़बरदस्ती तरीके से पैसा लोगों से निकालने की कोशिश की जा रही थी, डिफरेंट टैक्सेस लगाए जा रहे थे, वो सारे इसने क्या कर दिया, आ, ख़त्म कर दिया। चले जी, लैंड रेवेन्यू को फिक्स कर दिया, वन बाई सिक्स उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए। चलो जी, ही अपॉइंटेड चक।
Very important. He appointed Chak who had been come from Dardistan area, Pakistan का इलाका है, settled in Kashmir in the time of Suhadev in army. मेरी बात समझना, देखो सुहादेव के टाइम पे आप देखेंगे स्वात रीजन से शामिर भी आया, रिंचन भी आया, ऐसे ही आप देखेंगे ये लोग थे चक। कौन लोग थे? चक। दोस्तों ये नाम याद रखना आपको चक, क्योंकि अगली डायनेस्टी जो बनेगी ना शामिर डायनेस्टी के बाद में, वो चक लोगों की डायनेस्टी होगी। चक लोगों की डायनेस्टी को तो चक रूल बनेगा, तो इंपॉर्टेंट है याद रखना। तो इनकी आर्मी में ये क्या थे, काम करते थे आर्मी में, ठीक है जी। और आर्मी में तो काम करते थे, जो कमांडर इन चीफ था ना, ठीक है, कमांडर इन चीफ किसका, शमसुद्दीन का, और वो भी उसका नाम क्या, लंका चक। क्या नाम है? लंका चक कमांडर इन चीफ है। चलो जी, ये याद रखना, आगे आपको काम में आएगा। He made no distinction between Hindus and Muslim. अभी तक ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं थी, हिंदूज और Muslims were treated alike, equal justice था। चलो जी, और शमसुद्दीन के बाद में उसका बेटा अगर आप देखेंगे अली शेर तख्त पे बैठता है, जिसका पूरा नाम अलाउद्दीन भी है, अलाउद्दीन भी बोलते हैं उसको, अली शेर। इसके बारे में हमें कुछ नहीं पढ़ना। नेक्स्ट रूलर आएगा शिहाबुद्दीन। नेक्स्ट रूलर आएगा Shihabuddin. Shihabuddin is very important, Shihabuddin is very important. His real name was Shiva Somak. देखो क्या नाम है, Shiva. His real name was Shiva Somak. देखिए अभी तक आप देखेंगे वो रिलीजियस एनिमिटी, क्योंकि आगे आने वाला जो बंदा है वो रिलीजियस पंगा करेगा, वो रिलीजियस पंगा करेगा, बट अभी तक आप देखेंगे ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं। इवन कि नाम में भी आपको हिंदू नाम देखने को मिलेगा जी, ठीक है, हिंदू नाम देखने को मिलेगा। नाम क्या है, Shiva Somak. And he ascended the throne as a Shihabuddin. He is considered Lalitaditya of medieval Kashmir. Very important. देखो ललित आदित्य जो है, ललित आदित्य, ललित आदित्य को कंपेयर किया जाता है समुद्रगुप्त के साथ। किसके साथ? समुद्रगुप्त के साथ। और शिहाबुद्दीन को कंपेयर किया जाता है ललितादित्य के साथ कि मिडीवल कश्मीर का कौन ललितादित्य है, शिहाबुद्दीन। तगड़ा वॉरियर हुआ, तगड़े कॉन्केस्ट इस बंदे ने किए हैं। कुछ कॉन्केस्ट अगर आप देख लें, ठीक है, तो आप देखें ओहिंद का इलाका आज एटॉक है, वो भी पाकिस्तान में ही है, ठीक है। चलो जी, उदाबंदपुरा, उस टाइम पे उदाबंदपुरा था, उधर जीता इसने, ठीक है। He seize Peshawar, Peshawar north western India, वहाँ तक उसकी मार थी। And he advance as far as Hindu Kush, Hindu Kush mountains आप बोल सकते हैं आपका अफगानिस्तान, ठीक है जी, यहाँ तक इन्वेजन थे इसके। In south he crossed Sutlej and met the ruler of Nagarkot. Nagarkot is in Himachal Pradesh, ठीक है जी। तो सतलुज को पार करने के बाद में हिमाचल प्रदेश में जाता है और हिमाचल प्रदेश के उस बंदे के साथ में लड़ाई करता है। अगर आप देखेंगे, also invaded Firoz Shah Tughlaq. Firoz Shah Tughlaq कौन है? तुगलक, तुगलक डायनेस्टी का बादशाह, दिल्ली से रूल कर रहा है। यानी कि आप इतना समझ लें इस बंदे की वॉरियरशिप इतनी ज़्यादा है, इतना ज़्यादा ये बंदा दमदार है कि दिल्ली में जाके पंगे ले रहा है। एक कश्मीरी किंग दिल्ली में जाके पंगे ले रहा है, ये कोई छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। तो तगड़ा, इसीलिए तो ललितादित्य बोला है, ठीक है जी। चले जी, और आप देखेंगे इसने सरहिंद से लेके यानी कि पंजाब टू कश्मीर का इलाका जो है, पंजाब से कश्मीर के बीच का सारा का सारा इलाका इसको सीड भी कर दिया था। और इसके टाइम को ग्लोरियस पीरियड बोला जाता है कश्मीर की हिस्ट्री का। क्यों? इज्जत मान बड़ी, बहुत ज़्यादा बढ़ गई, ठीक है। जब वॉरियर होते हैं ना हिस्ट्री में, हमारे वॉरियर्स होते हैं और बेनेवलेंट मर्सीफुल किंग्स होते हैं, देन हिस्ट्री हमारे नाम बनाती है, ठीक है। और जब कई ऐसे रूलर्स हो जाते हैं जो बहुत ज़्यादा वीक हों या फिर उनकी रिलीजियस पॉलिसी बड़ी बुरी हो, तो फिर आपको पता है वो भी हमारी बदनामी भी होती है। तो दोनों ही चीज़ें हमारे मत्थे लगती है। चलो जी, Shihabuddin succeeded by his younger brother Hindal Khan under the name of Qutbuddin. बिल्कुल नहीं आपको पढ़ना, छोड़ दें, ये कोई काम का ही नहीं है, छोड़ें। अच्छा जी, वो छोड़ दो आप। नाउ देखो, दो तीन रूलर्स आपको याद रखने हैं शाहमीर डायनेस्टी में। नंबर वन तो शाहमीर। शाहमीर क्यों? क्योंकि शाहमीर क्या है, फाउंडर है। शाहमीर के बाद का आपको याद रखना है शिहाबुद्दीन। शिहाबुद्दीन क्यों? क्योंकि इससे बड़ा इस डायनेस्टी में वॉरियर कोई नहीं हुआ। तीसरा आपको बंदा याद रखना है सिकंदर। सिकंदर क्यों? क्योंकि सिकंदर की रिलीजियस पॉलिसी इतनी बुरी कि इसको औरंगजेब तक के बोल दिया जाता है, औरंगजेब का टाइटल दे दिया जाता है, ठीक है जी। और एक बंदा आपको याद रखना है, my favourite Zainul Abidin, Zainul Abidin the legendary known as Akbar, Akbar of Kashmir, Badshah, ठीक है। तो ये चार बंदे आपको इस डायनेस्टी में याद रखने हैं, बस इन्हीं से सवाल पूछा जाएगा अगर पूछा जाएगा। चलते हैं हम अपने सुल्तान सिकंदर के ऊपर। सिकंदर दोस्तों, सिकंदर इनिशियली ठीक था, ठीक है जी, इनिशियली ठीक था। अगर आप देखेंगे सिकंदर, आ, सिकंदर का पंगा ये हुआ कि Sikandar came under the religious fanatics. Religious fanatics, religious fanatics मतलब जब धार्मिक, जब धार्मिक कट्टरता, धर्म के धर्म जब पॉलिटी में जुड़ता है, रिलीजन पॉलिटिक्स में आता है, बेड़ा गर्क होना ही होना है, बेड़ा गर्क होना ही होना है। आप अपनी आंखों से देखते हैं आए दिन की ये रोज़मर्रा की बात है, ठीक है जी। जब धर्म को पॉलिटिक्स में घुसाएगा कोई भी बंदा, वो बेड़ा गर्क उस देश का होगा ही होगा, ये पक्की बात है, ठीक है जी। धर्म जो है it should be separate affair from the politics, तो ये अलग अलग होना चाहिए। बट यहाँ पे भी ये अच्छा, अच्छा सिकंदर के टाइम पे एक दो बातें आपको याद रखना है। नंबर वन है तैमूर, तैमूर द लेम। देखो दोस्तों 1398 में, 1398 के आसपास तैमूर का इन्वेजन होता है कश्मीर में, तैमूर का इन्वेजन होता है कश्मीर में, कश्मीर का नहीं पूरे के पूरे इंडिया में होता है। तो ठीक है, अगर आपको ये सवाल पूछ लेगा कि बताओ जी तैमूर जब आता है कश्मीर पे कौन रूल करता है, तो आप देखेंगे सिकंदर। चलो जी, had been infamous for religious policy. Sikandar हमेशा से गाली खाएगा लोगों से या हिस्टोरियन से, किस बात पे? क्योंकि इसका रिलीजियस पॉलिसी नहीं। इसका काउंटर पार्ट इसका बेटा जो होगा ज़ैनुल आबिदीन, ठीक है जी। जब भी उस बंदे की बात होती है लोगों के मुंह से ऐसे मतलब वाह वाह निकलती है, ठीक है जी। इवन खुद पूरी हिस्ट्री अगर आप उठा लेंगे, सबसे ज़्यादा फेवरेट बंदा मेरा भी ज़ैनुल आबिदीन है। क्यों? अभी आपको पता लगेगा क्या ऐसा खास क्या है ज़ैनुल आबिदीन में। चलो जी आगे। अच्छा जी, सिकंदर की अगर आप बात करें, he decided to implement pure Islamic law. पूरा का पूरा इस्लामिक लॉ डिसाइड करता है। कब? जब वो कुछ रिलीजियस फैनेटिक्स बंदों के कंट्रोल में आता है, उनके माइंड से चलता है, and he propagate the faith by force, बल से, ठीक है जी, फोर्स से फेथ को उसने क्या कर दिया, प्रमोट कर दिया, यानी कि इस्लाम को फैलाने की कोशिश की। And he was assisted by Mir Mohammad Hamdani. Mir Mohammad Hamdani कौन है दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा। आप देखेंगे एक हो जाएंगे हमारे सैयद हमदानी, एक हो जाएंगे हमारे सैयद हमदानी। ये एक बड़े फ़कीर होंगे, ईरान के रहने वाले थे, ईरान में इनका जन्म हुआ और जगह जगह फिर के इन्होंने आप देखेंगे इस्लाम को प्रीच किया, संत हुए एक, उनके बेटे हुए ये कौन, मीर मोहम्मद हमदानी। साथ में इनके एक प्राइम मिनिस्टर हुए मलिक सुहा भट्ट, मलिक सुहा भट्ट। मलिक सुहा भट्ट भी इनिशियल हिंदू थे, ये बाद में ये इस्लाम को कबूल करते हैं। इनके पीएम हैं, आप देखेंगे ये दो बंदे बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं इनकी सारी की सारी पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट कराने में। चलो जी, he broke the gold and silver idols and used as money. Number one, आप देखेंगे जितना भी मंदिर मस्जिद, अ, मंदिरों में सोने की मूर्तियां जो थीं, सिल्वर की मूर्तियां जी, सबको पिघला दिया, पिघला के उसको क्या बना लिया, मनी बना लिया, ठीक है जी। ऑर्डर्स ऐसे ऐसे इशू कर दिए कि, कि देखें कि सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम ही कश्मीर में रह सकते हैं, बाकियों को छोड़ना। ऐसा लिखा गया कि तीन, तीन ऑफर्स सिकंदर ने लोगों को दी थी। बोले जी या तो इस्लाम को कबूल करो, या तो इस्लाम को कबूल करो, या फिर आप कश्मीर छोड़ दें, कश्मीर छोड़ दें, और तीसरा नहीं भी छोड़ें तो फिर मरने के लिए तैयार हो जाए। तीसरे सारे के सारे रिलीजियस प्रैक्टिसेस पे बैन लगा दिया, जैसे कि माथे पे तिलक लगाना बैन लगा दिया, सती सिस्टम को बैन कर दिया, ठीक है जी। तो इसके चलते आप देखेंगे कि बहुत सारे हिंदू जो लोग थे उस टाइम पे इन्होंने जहर खा के अपनी मौत कर ली, और या फिर वहाँ से कश्मीर को छोड़ के माइग्रेट करके पंजाब की तरफ, दिल्ली की तरफ, ठीक है जी, ताकि वो इस, आ, खौफनाक, खौफनाक जो आप डिसीजंस होंगे उससे बच जाएं। आफ्टर माइग्रेशन देखो, जब माइग्रेशन होगी तो आप देखेंगे जितने भी मंदिर थे, ठीक है जी, बड़े-बड़े जो मंदिर थे सबको डिस्ट्रॉय कर दिया गया। आइडल्स थे जितने, जिस, जो, जो, जो मेटल था उसको तो पैसा में बदला लिया, जो स्टोन का होगा, जो पत्थर का होगा उसको डिस्ट्रॉय कर दिया गया। इसके चलते आप देखेंगे इसको बुत शिखा के नाम से भी जानते हैं। बुत शिखा मीन्स डिस्ट्रॉयर ऑफ आइडल्स। आपको सवाल पूछेगा, बताओ जी बड़ शाह किसको बोला जाता है, सदरुद्दीन शाह किसको बोला जाता है, या फिर बुत शिखा किसको बोला जाता है, तो बुत शिखा बोला जाता है सिकंदर को, ठीक है जी, याद रखना है सिकंदर को। धार्मिक किताबें जला दी गई दोस्तों, and Hindus were even recent covered people were forced to pay जजिया। देखो जजिया इसने लगाया लोगों पे, क्या लगाया, जजिया। जजिया का मतलब वो टैक्स होता है जो नॉन मुस्लिम लोगों को देना पड़ेगा। नॉन मुस्लिम, ये इंडियन हिस्ट्री में भी इनके कॉन्टेक्स्ट में भी आप पढ़ते हैं। जजिया मतलब फॉर एग्जांपल के लिए यहाँ पे मान लो सपोज एक मुस्लिम किंग है, ठीक है, मुस्लिम किंग है, और मुस्लिम किंग के दरबार मतलब स्टेट में अगर कोई नॉन मुस्लिम है, मान लो जी वो बौद्ध है, वो हिंदू है, या फिर वो क्रिश्चियन है, अभी तक तो क्रिश्चियन नहीं थे, कोई और धर्म का बंदा होगा तो उसको उसके ऊपर एक टैक्स होगा। तो टैक्स ये मिनिमल होता था लेकिन होता था, ठीक है जी। तो इसको बोलते हैं जजिया। <clears throat> चलो, तो ये सिकंदर है, सिकंदर की रिलीजियस पॉलिसी ही आपको याद रखनी है। आर्ट एंड आर्किटेक्चर में दो बड़े इंपॉर्टेंट चीज़ें सिकंदर के टाइम पे बनी हैं, दो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें। नंबर वन है खानगाह मौला, खानगाह मौला ऑल्सो नोन एज शाह हमदान, ठीक है जी। शाह हमदान मस्जिद या खानगाह, ये एक मस्जिद है located in old city of Srinagar in the memory of Mir Sayyid Ali Hamdani. ये बड़े संत हुए, फ़कीर हुए, ठीक है जी। मीर, मीर सैयद अली हमदानी, मीर सैयद अली हमदानी, इंपॉर्टेंट है। चलो जी, one of the best example of Kashmiri wooden architecture आपको ये खानगाह मौला देखने को मिलेगा। इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशंस में भी आपको ये सवाल पूछेगा, खानगाह मौला किसने बिल्ड किया, आप बोलेंगे सिकंदर। दूसरी famous Jamia Masjid, very important. Next important बड़ी मस्जिद है हमारे पास जामिया मस्जिद। चलो जी, ये श्रीनगर में है, सिकंदर ने बनवाया, 1394 डेट बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको नहीं पढ़नी है। चलो जी, और at the behest of Mir Mohammad Hamdani, जो बेटे हैं सैयद अली हमदानी के, उनके ऑर्डर्स पे इसको बनवाया गया। चले जी, सिकंदर जो है, सिकंदर के बाद में इनके बेटे अली शाह तख्त पे बैठेंगे और उसके बाद में the legendary the hero Zain ul Abidin. Zain ul Abidin की अगर आप बात करेंगे, जब तख्त पे बैठते हैं, देखो अक्सर ये बोला जाता है कि जैसा बाप वैसा बेटा, जैसा बाप वैसा बेटा, बट ये कहानी इधर झूठी होती है, जैसा बाप था वैसा ये बेटा नहीं था। ठीक है जी, तो आप देखेंगे जितने भी गलत काम इसके बाप सिकंदर ने किए, सबको सबको क्या करेगा, रिवाइव करेगा, सबको सबको रिवाइव करेगा। बहुत तगड़ी ये आप देखेंगे पॉलिटी बनने वाली है कश्मीर हिस्ट्री में। चलो जी, अगले आ जाएंगे हमारे सुल्तान ज़ैनुल आबिदीन। ओरिजिनल नाम माँ बाप ने इनका नाम रखा था शाहरुख। ओरिजिनल नाम क्या था, शाहरुख। चलो जी, इनको शाही खान भी बुलाते थे लोग, शाही खान, ठीक है जी, शाही खान। देन इन्हीं को ज़ैनुल आबिदीन के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है जी। And he is famous for his religious policy and art and craft जो इन्होंने इंट्रोड्यूस करवाई कश्मीर में। चले जी, पहले तो बोला जाता है लद्दाख और बाल्तिस्तान को दोबारा से कैप्चर कर लिया, ठीक है जी, चलो ये काम की भी बात नहीं है। चलो जी, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म, <clears throat> सबसे पहले तो एडमिनिस्ट्रेशन में इन्होंने ठीक किया। देखो एडमिनिस्ट्रेशन में जैसे ही इन्होंने संभाला, नंबर वन पंडित, क्योंकि शुरू से एडमिनिस्ट्रेशन थे जो ब्राह्मण जो लोग रहे, जितने भी कोर्ट्स रहे, ब्राह्मण्स के पास आप देखेंगे कोर्ट को संभालने की और एडमिनिस्ट्रेशन संभालने की नॉलेज थी, क्योंकि शुरू से यही काम करते आए। तो आप देखेंगे सिकंदर के टाइम पे ये सारे के सारे माइग्रेट कर दिए गए, ठीक है जी। और अगर पोजीशंस पे थे बड़ी बड़ी तो इनको क्या कर दिया गया, वो डाउनग्रेड कर दी गई पोजीशंस। सिकंदर के बाद जब ज़ैनुल आबिदीन आते हैं, ये सारे के सारे लोगों को दोबारा से रीइंस्टेट करते हैं। इवन की जो बंदे बाहर जा चुके हैं, कश्मीरी जो लोग, ठीक है, जो पंडित जो लोग हैं, हिंदू जो लोग हैं, सबको दोबारा से इनविटेशन बोले जी आए आप कश्मीर वापस आए, कश्मीर आपका ही है, आप इधर आके दोबारा से बसे, और दोबारा लोगों को बुलाया है और उनको रोजगार दोबारा दिया है। इरेडिकेशन ऑफ करप्शन कॉन्क्वेस्ट आप देखेंगे बाय द सुल्तान, ठीक है जी। चलो आगे जुडिशियल रिफॉर्म्स अगर आप देखें जुडिशरी में, ठीक है जी, करप्शन को कम करने के लिए या लॉ में चेंजेस लाने के लिए बड़ी सारी इंपॉर्टेंट बातें की थी। Number one village head method. Village head method देखो क्या होता है दोस्तों, विलेज हेड मेथड, अगर किसी गांव में कोई क्राइम हो गया, किसी गांव में कोई क्राइम हो गया, ठीक है जी, तो सजा जिस बंदे ने क्राइम किया उसको नहीं मिलेगी, इस गाँव का जो हेड होगा ना इसको मिलेगी, विलेज हेड मेथड ये बोलता है, इस गाँव का जो हेड होगा इसको मिलेगी। अब इससे क्या होगा, इससे ये होगा, ये जो हेड होगा ना गाँव का, ये पूरा ध्यान रखेगा भाई मेरे इलाके में कोई क्राइम हो ना जाए, पता भी सुल्तान जो है खाल खींच लेगा अगर कोई क्राइम हो गया। तो इससे आप देखेंगे क्रिमिनल जो रेट्स थे उसमें आप देखें सप्रेशन देखने को मिलेगा। Provide suitable jobs to the criminals, provide suitable jobs to the criminals. देखो एक बात मेरी यार समझें आप, क्राइम जो है ना, क्राइम, क्राइम के पीछे एक बड़ा जो कॉज होता है ये होता है अनएम्प्लॉयमेंट। क्राइम के पीछे एक बड़ा कॉज होता है अनएम्प्लॉयमेंट, और भी हो सकते हैं बट प्राइमरीली अनएम्प्लॉयमेंट भी एक कारण होता है। जब लोगों के पास काम धंधा नहीं होता, अब उनको काम ही नहीं मिल रहा, तो फिर वो क्या करेगा, पुट्ठे काम करना शुरू करता है, उल्टे काम करना शुरू करता है। ठीक है जी, ये नॉर्मल बात है। ठीक, तो आप देखेंगे सुल्तान को ये बात की समझ थी और उन्होंने समझा कि लोग ये क्राइम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि लोग जॉबलेस हैं, इनके पास शायद काम नहीं। तो सूटेबल जॉब्स भी प्रोवाइड करने का काम सुल्तान ने किया, उनको प्रोवाइड किया। He codified laws and displayed it in the public, very important. Laws को कोडिफाई करना, लॉज को कोडिफाई करना। देखो लॉज को कोडिफाई करने का मतलब क्या होता है, जितने भी लॉज हैं ना भाई उसको लिख देना, उसको लिख देना। ठीक है जी, आपने एक फिल्म देखी है बाहुबली, वचन ही है मेरा शासन, वचन ही है मेरा शासन, तो उसका वचन देखो क्या बेड़ा गर्क कराता है, अगर आपने फिल्म देखी होगी। ठीक है जी, वो अब भलाल देव को बोल देती तेरी शादी कराऊँगी उसके साथ, देवसेना के साथ में, ठीक है जी, बट पसंद कौन करता है उसको, बाहुबली करता है। अब वचन दे दिया, अब वचन इसका शासन है, तो शासन हो गया कि नहीं गलत, अब क्या करें इधर बैठे हैं आराम से। ठीक है जी, तो सुल्तान को ये बात बताई थी वचन शुड नॉट बी शासन, शासन के लिए पूरे के पूरे लॉस कोडिफाइड करने चाहिए, जो भी फैसला सुनाया जाएगा इन लॉस के अकॉर्डिंग हो जाएगा, एक तरीके का आप कॉन्स्टिट्यूशन बोल सकते हो। तो सुल्तान ने ये काम कर दिया and establish equality before law. ठीक है जी, हिंदू और मुस्लिम सब्जेक्ट में कोई भी डिस्टिंक्शन नहीं थी। आप देखेंगे इकोनॉमिक रिफॉर्म्स में ही रिपील्ड जजिया जो लगाया था ना, नॉन इस्लामिक लोगों के ऊपर टैक्स खत्म किया, बोला नहीं भाई, और भी जो खाम खा के टैक्सेस लगे हुए थे आर्बिट्रेरी टैक्स, ये भी खत्म हो गया। ठीक है जी, fix the prices of commodity and inform all by displaying, सारे के सारे चीज़ों को क्या कर दिए, प्राइजेस फिक्स कर दिए, और इन प्राइजेस से ज़्यादा कोई बेच नहीं सकता, और बेचेगा तो उसकी खाल खींच ली जाएगी। ठीक है जी, इतने ज़्यादा स्ट्रिक्ट लॉ बनाए थे ताकि लोगों की क्या हो जाए, भलाई हो जाए, लोगों की वेलफेयर हो जाए। ठीक है जी, चलो जी, एग्रीकल्चर की डेवलपमेंट में बड़ा ज़बरदस्त काम किया, कोई इसमें शक नहीं, पर अब पूरे के पूरी एरिया को, कश्मीर को डिफरेंट परगान्स में बांट दिया। परगान को आप इसलिए डिस्ट्रिक्ट समझ सकते हैं फिलहाल। ठीक है जी, चलो जी, और एक परगान में बोल रहा है different villages, number of villages होते थे। देखो सबसे छोटा लैंड मेजरिंग यूनिट जो था वो जारीब था, जैसे आज मरला होता है ना, मरला, मरला होता है, इंग्लिश में स्क्वायर फीट भी बोल देते हैं, मरला बोल देते हैं, ठीक है जी। उस टाइम पे क्या था, जारिब। रेवेन्यू को फिक्स कर दिया गया वन बाई थ्री परसेंट, यानी कि thirty three point thirty three percent को रेवेन्यू पे फिक्स कर दिया, भाई इतना ही रेवेन्यू आपसे लिया जाएगा, इससे ज़्यादा रेवेन्यू ले जाएगा, ठीक है जी। करप्शन को कम करने के लिए सारे के सारे गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को ऑर्डर दे दिया था कि आपको कोई भी गिफ्ट, गिफ्ट मतलब होता है करप्शन, हाँ जी गिफ्ट में हम, हमें लोग गिफ्ट दे रहे हैं, वो गिफ्ट नहीं होता, वो करप्शन होती है। तो करप्शन बोल दिया जी कोई भी आज के बाद नहीं लेगा। और एग्रीकल्चर आप देखेंगे इरिगेशन को प्रमोट करने के लिए डिफरेंट कैनाल्स बनवाए। तो आज इन कैनाल्स का आपको, अ, एविडेंस उतने नहीं मिलते क्योंकि विद टाइम ये टूट गई हैं, खराब होगी। जैसे कि Kakapur canal, Karla canal, Chakdar, Shakul, Awantipur, Jain Ganga, Mar canal, Lalkul canal and Shakul canal, ठीक है, ये सारे कैनाल्स इन्होंने बनवाई थी, इंपॉर्टेंट है। आर्ट एंड क्राफ्ट इनका, हाँ, हाँ, क्या बात करें, ये जो योगदान इन्होंने दे दिया ना, जो कंट्रीब्यूशन इन्होंने दे दिया ना आर्ट एंड क्राफ्ट में, वो मैं बोल रहा हूँ कोई बड़ी मुश्किल बात है, ठीक है जी, वो बहुत मुश्किल बात है। नंबर वन अगर आप देखेंगे, he sent person to Samarkand, Samarkand में भेज दिया to learn paper making, paper कैसे बनाया जाए, बुक बाइंडिंग ये कैसी की जाए, चलो जी छोटी बात है। Invite teacher from other countries to train locals in stone cutting, polishing, bottle making, इन सारे आर्ट्स में ट्रेन करने के लिए बाकी कंट्री से अपने पैसे पे, गवर्नमेंट के पैसे पे टीचर्स बुलाए हैं, हमारे बंदों को ट्रेनिंग दो इसकी, ठीक है जी। और जिसमें सबसे खास बात, imported the art of making pashmina shawls from Tibet. Shawl जो है, पश्मीना जो है, ये ओरिजिनल आर्ट नहीं है, ओरिजिनल आर्ट नहीं है कश्मीर की, याद रखना, ये कहाँ की है, तिब्बत की आर्ट है, ठीक है जी। वहाँ पे बंदे भेजे, जाओ जी सीख के आओ, वहाँ से भी बुलाई, आप हमारे बंदों को आके सिखाओ, ठीक है जी। And also send people Persia to get train in carpet making. आज अगर आप देखेंगे कश्मीर में ये दो बड़ी फेमस चीज़ें हैं, एक तो कारपेट मेकिंग, दूसरा शॉल्स, और दूसरा शॉल्स। इसके अलावा अगर आप देखेंगे और भी बड़े सारी चीज़ें, पेपर मैश, ये भी एक आर्ट होती है, ठीक है, पेपर मैश। अगर आप आर्ट एंड क्राफ्ट्स की वीडियो देखना चाहें तो मैं डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा हूँ, art and crafts of Jammu and Kashmir, आप देखें, उस पर मैं एक, आ, रिसेंट अभी एक लेटेस्ट अपडेटेड वीडियो भी लाऊंगा, ठीक है जी। चलो जी, आर्किटेक्चर अगर आप देखें, दो बातें तो याद रख लें आप, कम से कम पश्मीना और कारपेट, पश्मीना शॉल मतलब और कारपेट। चलो जी, इसके बाद में आर्किटेक्चर की आप बात करें, ही introduce wooden architecture, very important, पूछेगा सवाल किसने इंट्रोड्यूस किया वुडन आर्किटेक्चर। वुडन आर्क कश्मीर में देखेंगे वुड का बड़ा ज़बरदस्त काम होता है, जितनी भी बिल्डिंग्स बनती हैं वुड का ज़बरदस्त काम देखने को मिलता है। चलो जी, तो किसने इंट्रोड्यूस किया, हमारे ज़ैनुल आबिदीन ने इंट्रोड्यूस किया। He also build a new town Nowshahr, Nowshera भी बोलते हैं, नौशहरा, श्रीनगर में ये आपको देखने को मिल जाएगा। नौशहरा रेलवे स्टेशन भी है ये, नौशहरा रेलवे स्टेशन, ठीक है जी। तो ये शहर इन्होंने नया शहर बनाया तो नाम इसलिए नौशहरा बना दिया और इसको अपनी कैपिटल भी बना दिया, ठीक है जी। ही एडोन द जैन नगर और नौशहरा, नौशहरा को जैन नगर भी बोला जाता था, ठीक है जी। With number of beautiful buildings, his royal palace Rajdhan, ठीक है जी। आप देखेंगे वो बारह स्टोरी का पैलेस था, चलो जी, और वहाँ पे बड़े रूम्स थे, हॉल्स थे, स्टेयर केसेस थे, डिफरेंट कार्विंग से उस पर डिजाइनिंग हुई थी। सिंपल है, नौशहरा याद रखें आप, ठीक है जी। He founded many towns after his name like Zainpur, आज का शोपियां, जैनकोट श्रीनगर के पास, जैनगिरी सोपोर बारामूला के पास, ये डिफरेंट टाउन जो है इन्होंने बनाए, ठीक है जी। <clears throat> चलो जी आगे हम चलते हैं कुछ गार्डन्स। <coughs> गार्डन्स भी इन्होंने बड़े सारे बनाए। आज ये गार्डन्स, इनमें से कुछ गार्डन्स जो हैं एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। चलो, जैसे कि बागे जैनगिरी, बागे जैनदा, बागे जैनपुर, बागे जैनकोट, ठीक है जी। चले जी, these gardens are extinct now. अच्छा ये इंपॉर्टेंट है, ये तो अभी भी देखने को मिलेगा। आर्टिफिशियल आइलैंड जैन लंक बनाया कहाँ पे? वुलर लेक। वुलर लेक कहाँ पे है? बांदीपोरा में। वुलर लेक कहाँ पे है? बांदीपोरा पे, ठीक है जी। तो जैन लंक पे एक आर्टिफिशियल इन्होंने, जैन लंक इसका नाम है, आइलैंड बनवा दिया। उधर एक मॉस्क भी बनाया, उधर एक गार्डन भी बनाया, ठीक है जी। और पहला वुडन ब्रिज झेलम के ऊपर, क्योंकि अगर आप देखेंगे श्रीनगर जो है या फिर कश्मीर जो है, यहाँ से झेलम नदी फ्लो करती है। अब बीच में अगर झेलम नदी फ्लो कर रही है तो इस इलाके से इधर जाना है तो बीच में आप देखेंगे बड़े सारे डिफरेंट ऐसे ब्रिजेस बनाए गए हैं, ब्रिजेस बनाए गए हैं, ठीक है जी। तो ऐसा ही एक ब्रिज जैन लाब्दीन ने भी बनाया था, जिसे हम बोलते हैं जैन कदल। कदल मीन्स ब्रिज, कदल मीन्स ब्रिज, जैन कदल, ठीक है जी। चलो जी, learning and literature, learning and literature में आप देखेंगे बड़ा ज़बरदस्त योगदान है इसमें भी, लर्निंग एंड लिटरेचर में। नंबर वन, पहले तो वो लिंग्विस्टिक थे ज़बरदस्त। लिंग्विस्टिक मतलब बहुत ज़्यादा लैंग्वेजेस जानते थे भाई, पूरे के पूरे ज़बरदस्त प्रोफिशिएंसी थी पर्शियन, कश्मीरी, तिब्बतन, संस्कृत में, ठीक है जी। चलो जी, खुद भी राइटर हुए, ऐसी बात नहीं है, राइटर। और इनका पेन नेम क्या है? कुतुब, कुतुब, ठीक है, या कुतुब, जो भी प्रोनाउंसिएशन एग्जैक्ट होती होगी, कुतुब या कुतुब, ठीक है जी। बड़े सारे वर्क्स इन्होंने लिखे हैं खुद के भी, ठीक है जी। आर्टिस्टिक बंदा है यार, ऐसे नहीं है कोई। रोट शिकायत, इन्होंने एक काम लिखा है, एक वर्क लिखी जिस किताब का नाम है शिकायत, ठीक है जी। शिकायत बताती है human vanity and and transitoriness. Transitoriness means क्या हो गया दोस्तों कि ये जो ज़िंदगी है ना, ये एक दिन ख़त्म हो जानी है, ये टेम्परेरी है, परमानेंट नहीं है, ठीक है जी। तो फिर इसकी क्या शिकायत करें, ये इन्होंने लिखा। चलो जी, John Raja wrote second version of Rajatarangini, very very important, very very important. मैंने अगर आपको याद होगा बोला राजतरंगिणी को लिखने वाले कई राइटर हैं, राजतरंगिणी को। पहले तो हमारे फर्स्ट हिस्टोरियन कलहन ने लिखा, देन आप देखेंगे विद टाइम जॉन राजा ने आगे ये काम लिखी गई, देन आप देखेंगे श्रीवास ने लिखा, और एक शुक नामक बंदा है इसने भी आगे इसको लिखी, डिफरेंट वर्जन्स में लिखी गई। तो जॉन राजा का सेकंड वर्जन जिन्होंने राजतरंगिणी का लिखा, इन्हीं के टाइम पे लिखा, ठीक है जी। चलो जी, नाथ सोम या सोमनाथ आप बोल सकते हैं पंडित, इन्होंने किताब लिखी जैन चरित, इसके इनके ऊपर लिखी है, ठीक है जी। जोध भट्ट ने जैन प्रकाश लिखी, जोध भट्ट ने क्या लिखा, जैन प्रकाश। जैनुल आबिदीन के ऑर्डर्स पे आप देखेंगे कई हिंदू किताबें जैसे कि महाभारत, रामायण और राजतरंगिणी तीनों ही संस्कृत में लिखी गई हैं और इनको ट्रांसलेट किया गया पर्शियन में ताकि बाकी लोग भी पढ़ सकें, ठीक है जी। एक ट्रांसलेशन ब्यूरो बिठाया था, ठीक है। चलो जी, राजतरंगिणी के ट्रांसलेटर कौन थे पर्शियन में, आप ये कमेंट में बताएं, ठीक है जी। राजतरंगिणी के पहली वीडियो में हमने देखा सोर्सेज पे, कमेंट में बताएं राजतरंगिणी का ट्रांसलेटर पर्शियन में कौन बंदा था। चलो जी, build numerous schools, colleges etcetera, college नहीं मतलब स्कूल्स बनाए थे। पुअर स्टूडेंट्स को free meals, free education, library, dispensary, not so important क्योंकि डायरेक्ट सवाल तो बन नहीं सकता यहाँ पे, कुछ ऐसी खास बात नहीं है। He like music and arts. दोस्तों मेरी बात समझे, अगर आप इस्लाम के हिसाब से जाएं आप देखेंगे म्यूजिक और पेंटिंग्स ये सारी चीज़ें, डांसिंग अलाउ नहीं है, अलाउ नहीं है, ठीक है जी। बट ऐसे रूलर्स जो बड़े लिबरल और सेकुलर रहे, ठीक है, रिलीजियस होंगे अपने पर्सनल अफेयर्स में, पर्सनल अफेयर्स में, बट जब वो अपने कोर्ट में बैठते थे एक रिलीजियस फिगर बन के नहीं बैठते थे, एक सेकुलर, एक बादशाह पूरी आप देखेंगे अवाम का बन के बैठते थे, ठीक है जी। तभी इनके नाम के आगे ग्रेट भी लगता ना और बोलने का भी दिल करता है इनको ग्रेट, ठीक है जी। चलो, and he enjoyed the companies of musicians, musicians इनके दरबार में होते थे। एक बंदे हुए, ठीक है जी, मुल्ला उदी, मुल्ला उदी ये क्या बजाते हैं, एक इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं, उद बोलते हैं इसको। मुल्ला ज़ियादी क्या बजाते हैं, ल्यूट, ल्यूट भी एक इंस्ट्रूमेंट होता है वो बजाते हैं। मुल्ला जमील एक वोकलिस्ट हुए, इनका काम क्या, गाना गाना, गाना गाते थे। तारा एंड उत्सव फेमस डांसर्स। और सुल्तान जो है इनकी डेथ हो जाती है 1460 में, बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, डेथ कोई नहीं आपसे पूछेगा। चलो जी, और इनको अकबर ऑफ कश्मीर भी बोला जाता है और इनको लोग इज्जत से बड़ शाह भी बोलते हैं, बड़ शाह, आज भी इनको बड़ शाह के नाम से, द ग्रेट किंग, ठीक है जी। चलो जी, बड़ शाह। और इस डायनेस्टी का लास्ट रूलर जो हुआ वो है हबीब शाह। इनके बाद में और भी बड़े सारे रूलर हुए, ठीक है जी, ठीक, क्योंकि 1460 में अगर इनकी डेथ होगी और अराउंड 1561 तक ये डायनेस्टी चल रही है, यानी कि अभी भी 100 साल डायनेस्टी और चल रही है, तो यहाँ पे जितने भी रूलर्स हुए ये वीक रूलर्स हुए, ठीक, और ये हुकूमत को उस हिसाब से संभाल नहीं पाए जो इनके बाप दादा ने संभाली।
वही मुगल्स वाला हिसाब, ठीक है जी, मुगल्स वाला हिसाब। जब औलाद नकम्मी हो जाती ना दोस्तों, मेहनती कम हो जाती ना, फिर वो रूल जो है ना, फिर बाप दादाओं को कमाए हुए खजाने करोड़ों रुपए भी तबाह हो जाते हैं। मेहनत करो, दबा के मेहनत करो, ठीक है। चलो जी, and Habib Shah was the last ruler. और इसके बाद में हम देखेंगे चक जो है ये अपना रूल एस्टेब्लिश कर लेंगे। चक कैसे करेंगे, क्योंकि चक आर्मी में है, ये लोग कहाँ पे है, आर्मी में है, ठीक है जी। और आप देखेंगे तख्ता पलट जब भी किया है वो आर्मी कमांडर इन चीफ नहीं किया, ज़्यादातर कमांडर इन चीफ नहीं किया, तो ये कमांडर इन चीफ भी तख्ता पलट करेगा और हमारी अगली डायनेस्टी बनेगी चक रूल, ठीक है जी। चक रूल और चकों को चक देंगे आके मुगल, ठीक है जी। देन मुगल्स आ जाएंगे, फिर हम मुगल्स पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना रखते हैं। Thank you very much, have a nice day, bye bye.